Hare Krishna. आज से दो तीन दिन के बाद एक बहुत ही महत्वपूर्ण मास शुरू होने वाला है, एक बहुत ही महत्वपूर्ण महीना शुरू होने वाला है, जिसको दामोदर मास अथवा कार्तिक मास कहा जाता है। ये महीना 24 तारीख, वास्तव में तो 25 तारीख से शुरू होगा, परंतु 24 तारीख को शरद पूर्णिमा से ही कार्तिक व्रत का पालन शुरू कर देते हैं भक्त लोग। शरद पूर्णिमा है 24 अक्टूबर की और 23 नवंबर तक ये व्रत चलेगा। कार्तिक महीना बड़ा ही महत्वपूर्ण महीना है, इसीलिए कई भक्त लोग, पूरा वैष्णव समाज इसमें कुछ ना कुछ महत्वपूर्ण व्रतों का पालन करता है। ये महत्वपूर्ण महीना क्यों है? क्योंकि बाकी सब स्थानों पे जितने भी महीने हैं या व्रत हैं, उनमें कहीं ना कहीं भगवान श्री कृष्ण की उपासना है, भगवान श्री कृष्ण की उसके अधिष्ठाता हैं, परंतु इस मास की अधिष्ठाता भगवान श्री कृष्ण नहीं, श्रीमती राधा रानी है, जो कि करुणामयी कहा जाती है। उनका एक नाम है करुणामयी, करुणावहनी, सबके ऊपर सबसे ज़्यादा कृपा करती हैं, भगवान की भक्ति को, कृष्ण भक्ति को प्रदान करती हैं। और कृष्ण भी जब देखते हैं किसी जीव को कि वह श्रीमती राधिका या उनके भक्तों की सेवा करना चाहता है, तो बड़े प्रसन्न हो उठते हैं। इस महीने श्रीमती राधा रानी का एक नाम बताया गया है श्रीला रूप गोस्वामी के द्वारा स्तवमाला में, कार्तिकेय देवी। वो कार्तिकी देवी हैं। और अन्यत्र इनका एक नाम आता है ऊर्जेश्वरी। इसी वजह से कार्तिक व्रत को ऊर्जा व्रत भी कहा जाता है। ऊर्जेश्वरी का मतलब है कृष्ण की कई सारी शक्तियां हैं, परंतु पराशक्ति है श्रीमती राधिका, सबसे महत्वपूर्ण शक्तियां हैं। बाकी सारी शक्तियां श्रीमती राधिका से विस्तार होती हैं। राधिका परादेवता, वो सबसे महत्वपूर्ण शक्ति है, आह्लादनी शक्ति है। कृष्ण और राधा में कोई भेद नहीं है, जैसे शक्ति और शक्तिमान में कोई भेद नहीं है। फिर भी श्री कृष्ण प्रसन्न होते हैं जब वो देखते हैं कि राधा रानी को लोग प्रसन्न करना चाहते हैं। इसीलिए इस व्रत को, वो ऊर्जेश्वरी हैं, इसलिए इस व्रत को ऊर्जा व्रत भी कहा जाता है। जो भी व्यक्ति इस व्रत का पालन करता है उसको ऊर्जा प्राप्त होती है। किसकी? कृष्ण भक्ति की, कृष्ण प्रेम की, इस संसार में भी सही से जी सकने की। क्योंकि जो व्यक्ति भक्ति ठीक से कर पाता है, ऐसा कहा जाता है, श्रील prabhupada जी कहते हैं कि material wellbeing follows the spiritual wellbeing. तो अगर आप स्पिरिचुअली स्ट्रांग हैं तो मटेरियली अपने आप ठीक हो जाएंगे, क्योंकि आपको हमेशा मालूम रहेगा कि आपके पालनहार, आपके रक्षणहार श्री कृष्ण हैं। इसलिए ये व्रत बहुत महत्वपूर्ण है। इस महीने को दामोदर मास दो कारणों से कहा जाता है। एक तो भगवान श्री कृष्ण को यशोदा मैया ने इसी महीने में दीपावली की तिथि पर ऊखल से बांधा था, उनके पेट से। तो पेट का मतलब उदर और उसके ऊपर दाम मतलब रस्सी होने के कारण उनका नाम दामोदर पड़ा, इसीलिए इस महीने का नाम दामोदर मास हुआ। और दूसरा, एक बार श्रीमती राधिका ने जब श्री कृष्ण काफ़ी लेट हो गए थे कार्तिक के मास में ही उनसे मिलने के लिए, तो सेवा कुंज में श्रीमती राधा रानी ने पेड़ के साथ माधवी लताओं से कृष्ण के पेट को बांध दिया, इसीलिए भी दामोदर मास कहा जाता है। इसीलिए सेवा कुंज में जो उपासना की जाती है, इष्ट देव है सेवा कुंज में, वो है श्री श्री राधा दामोदर, जीव गोस्वामी के द्वारा सेवित। अब प्रश्न उठता है कि हम क्या व्रत करें सबसे ज़्यादा लाभ प्राप्त करने के लिए। Kartik में कई सारे व्रतों का व्याख्यान है, हम सबका डिटेल में वर्णन नहीं करेंगे, हम बहुत ही संक्षिप्त में सार स्वरूप चर्चा करेंगे जैसा कि हमारे आचार्यों ने वर्णन किया है। तो जितने भी सृष्टि के अंदर व्रत हो सकते हैं उनमें दो व्रत सबसे महत्वपूर्ण हैं जो हमारे को परम सिद्धि प्राप्त करा सकते हैं, और वो दो व्रत हैं श्रीमद् भागवत का कथा श्रवण और कीर्तन और श्री हरिनाम का उच्चारण। अन्य व्रतों में बताया जाता है कि अगर आप मीठा छोड़ेंगे तो आपकी वाणी अच्छी हो जाएगी, आप नमक छोड़ेंगे तो वाणी मधुर हो जाएगी, आप अच्छे गायक बन जाएंगे, अलग-अलग फल मिलेंगे। पर अगर आप श्रीमद् भागवतम का श्रवण करते हैं अथवा उसका रिसाइटेशन करते हैं, आपको भगवान का धाम मिलेगा, जहाँ पे सारी सुख सुविधाएं अपने आप ही उपलब्ध हैं, क्योंकि सारी सुख सुविधाओं के साक्षात स्वामी श्री कृष्ण वहाँ विराजमान हैं। ये सब सुख सुविधाएं तो बाय प्रोडक्ट हैं, बल्कि भगवान ही मिल जाएंगे उस व्यक्ति को। और दूसरा है श्री हरिनाम, भगवान का नाम। भगवान के नाम से बढ़कर भी सृष्टि में कोई व्रत नहीं हो सकता। जैसा कि आचार्य वृंद बताते हैं, परम श्रीमद् पदाम भोजो सदा संगत्य अपेक्षया नाम संकीर्तनम प्रायम विशुद्धाम भक्तिम आचरेत। अगर कोई व्यक्ति परम भक्ति प्राप्त करना चाहता है, परम फल प्राप्त करना चाहता है, परम सिद्धि प्राप्त करना चाहता है, छोटी मोटी परफेक्शन नहीं, परम सिद्धि, तो उसको क्या करना चाहिए? नाम संकीर्तन से भगवान की भक्ति करनी चाहिए। और नाम संकीर्तन के साथ साथ हरि कथा का श्रवण, क्योंकि ये दोनों अभिन्न हैं। जैसे राधा और कृष्ण अभिन्न हैं, वैसे नाम कीर्तन और हरि कथा का श्रवण अलग अलग नहीं, दोनों एक ही हैं, दोनों को करना पड़ेगा। अब प्रश्न उठता है कि ये हम मन लगा के और अच्छे ढंग से अपने नाम की संख्या बढ़ा करके, समय ज़्यादा हरि कथा कीर्तन में दे करके कैसे कर पाएँ? उसके लिए मन का शांत होना ज़रूरी है, मन का स्थिर होना ज़रूरी है। और उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, कई प्रकार के और व्रत हम धारण करते हैं, जैसे कि ब्रह्म मुहूर्त में उठना। ब्रह्म मुहूर्त में उठ करके स्नान इत्यादि करने से मन सतोगुण में रहता है और हरि कथा, हरि श्रवण, हरि कथा का श्रवण, कीर्तन और हरि नाम का उच्चारण हमारे लिए सरल हो जाता है।
और उसके साथ ही साथ भक्त लोग कुछ अपनी डाइट में भी चेंज करते हैं, जिससे कि समय खाने पीने में ना देना पड़े और मन भी स्थिर रहे, सत्वगुणी रहे। तो बेस्ट है कि अगर हम शाम को एक बार या दोपहर के समय फल फला आहार लें। फलाहार बोले तो केवल फल, रॉ फल लें और रूट्स एंड फ्रूट्स, और बाकी दिन जल से रहें। पर अगर ऐसा नहीं रख सकते तो दूसरा ऑप्शन क्या है कि केवल फलों का आस्वादन करें, भगवान को अर्पण करके। सुबह भी फल लें, शाम को भी फल लें। तो खाली फल खाने से आपकी बॉडी भी स्वस्थ रहेगी, मन भी स्थिर रहेगा, सतोगुणी रहेगा। पर अगर हमारे लिए संभव नहीं है तो दूसरी विधि क्या है कि हम फलाहार खाएं, कुक कुक्ड आइटम, जैसे नवरात्रों में लोग लेते हैं, कुट्टू के बीज होते हैं, उनको पका के खा सकते हैं, तरह तरह की जो हम नवरात्रों में खाते हैं, परंतु वो एक ही बार खाएं दिन में। और याद रहे कि उसमें हम मिल्क प्रोडक्ट ना लें, घी के अलावा कोई दूसरा। और अगर हम ये भी नहीं कर सकते तो फिर हम एक बार भोजन करें पूरा और बाकी टाइम फल खाएं। और अगर ये भी नहीं कर सकते तो फिर हम क्या कहें, आप जैसा कर रहे हैं वैसा करते रहिए, परंतु सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठ के हरिनाम का उच्चारण कीजिए, भागवत कथा का श्रवण और कीर्तन कीजिए। अगर आप भगवान का नाम जप करते हैं तो उसकी संख्या बढ़ा दीजिए, नहीं करते तो एक नियम बना करके एक संख्या का जप प्रतिदिन कीजिए। ये सबसे महत्वपूर्ण है। ब्रह्म मुहूर्त में उठना, हरि कथा का श्रवण, हरि नाम का संकीर्तन। और इसके बाद शाम के समय आप इंटरनेट पे जाकर के दामोदर अष्टकम लिरिक्स ढूंढ सकते हैं, उसको डाउनलोड करें, उसका प्रिंट आउट निकालें और प्रतिदिन शाम को भगवान को दीपदान करें। दीपदान करने की विधि क्या है, एक दीपक लें, दीपक में सेसम ऑयल, सेसम ऑयल बोले तो तिल का तेल, और या अगर तिल का तेल या फिर गाय का घी, इन दोनों में से कोई एक वस्तु लेकर के उसमें दीपक जलाएं। दीपक जला करके पहले अपने गुरुदेव को सामने लेकर जाएं, दीपक को तुलसी महारानी के सामने लेकर के जाएं, और फिर उसके पश्चात भगवान के चरणों में चार बार, दो बार भगवान की नाभि पे, तीन बार भगवान के श्रीमुख पर और सात बार भगवान की पूरी देह पर उसको घुमाएं। उसके पश्चात उस दीपक को तुलसी जी के सामने रखें और बैठ करके वो दामोदर अष्टकम जो आपने डाउनलोड किया है इसको पढ़ें। ये बड़ा ही सरल और बड़ा ही शक्तिशाली व्रत है कि अगर हम ब्रह्म मुहूर्त में उठ करके, ध्यान रखें, ब्रह्म मुहूर्त में उठ करके भगवान का नाम जप, हरि कथा का श्रवण, अध्ययन और कीर्तन, उसके अलावा शाम के समय दीपदान और दामोदर अष्टक का पाठ।
और इसके साथ जो हमने अपने फूड में आपको बताया, अगर आप फलाहार कर सकते हैं तो बहुत अच्छा होगा। तो ये बड़े ही सरल नियम हैं, परंतु ये बहुत शक्तिशाली हैं। हमारे को अन्य बहुत सारी चीज़ें करने की आवश्यकता नहीं है। और जब आखिरी दिन आएगा Kartik का, जैसे इस बार पूर्णिमा पड़ेगी, Kartik पूर्णिमा तेईस नवंबर की, अपने व्रत को पूर्ण कैसे करें? अगर आपने डाइट में भी कुछ वो ले रखा है, प्रण ले रखा है, तो दोपहर के समय आप प्रसाद लें और प्रसाद लेने से पहले कुछ भक्तों को प्रसाद खिलाने का प्रयास करें। ब्राह्मण हों या फिर भगवान भक्त हों, उनको पहले कुछ प्रसाद अर्पण करें, कुछ उपहार दें, भगवान के चरणों में प्रार्थना करें कि जो हमने व्रत किया उसके इस सेवा को स्वीकार कीजिए, हमें अपने चरणों की भक्ति दीजिए और उसके पश्चात आप प्रसाद ग्रहण करें। तो डाइट प्लान आप चेंज कर सकते हैं उसके बाद भी, परंतु ब्रह्म मुहूर्त में उठना, भगवान का नाम जप और हरि कथा कीर्तन, ये कभी बंद मत कीजिए। श्रील prabhupada की जय, कार्तिक मास की जय। श्रीमती राधा रानी आप सब पे कृपा करें और हम पे भी कृपा करें। श्रीमती राधा रानी की जय।